सभी प्यारे दोस्तों का स्वागत है Mukesh mahendra education पर, और मैं आपका दोस्त महेंद्र सिंह स्वागत करता हूं Mukesh mahendra education पर। दोस्तों, हमारा हिंदी अनिवार्य के अंदर जो गद्य खंड है उसका अध्याय नंबर 12 है जैनेंद्र कुमार। ठीक है, तो इस अध्याय के यानी कुछ important Question है बाजार दर्शन। ठीक है, तो मैं आपके सामने लेके आया हूँ। तो इसमें जैसे दो बड़े क्वेश्चन हैं और बाकी 18 जो है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, तो वो आपको नोट करने हैं। और बहुत सारे दोस्त जो है व्हाट्सएप पर अलग-अलग मैसेज करते हैं और कई दोस्त तो कॉल कर देते हैं, लेकिन अब दोस्तों किसी को रिप्लाई नहीं दिया जाएगा, क्योंकि अब एक महीना बचा है दोस्तों हमारे पास। तो अभी मैं भी लगा हूँ तैयारी में, इसलिए मैं आपको यानी रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ। और बाकी आप नाराज़ होते हैं तो हो जाइए यार भाई, इसमें कोई नाराज़ की बात नहीं है, क्योंकि आपको ही मालूम है दोस्तों, क्योंकि एक महीना बचा है तो भाई एक महीने के अंदर अब तैयारी तो चाहिए। तो बिल्कुल भी कम टाइम मिलता है, फिर भी मैं आपके सामने वीडियो ले लाने का प्रयास करता हूँ। तो अब हम तैयारी में लगे हुए हैं दोस्तों। अगर आपको ज़रूरी बात करनी है तो आप कमेंट कर दीजिए, आपको कमेंट में रिप्लाई दे दिया जाएगा। और बहुत सारे दोस्त जो है वो कहते हैं कि हिंदी में यानी कौन सा अध्याय कितने नंबर का है, तो दोस्तों हिंदी की प्लेलिस्ट में जाकर आप देख लीजिए स्वयं। ठीक है, नहीं हिंदी की प्लेलिस्ट में दोस्तों हमने डाल रखे हैं वीडियो कौन सा अध्याय कितने नंबर का है, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिए। व्हाट्सएप पर कहते हैं कि हमारे फ़ोटो खींचकर भेजिए कि कौन सा अध्याय कितने नंबर का है, तो भाई मैं किस किस के फ़ोटो खींचकर भेजूं? हमारे पर्सनल दोस्तों 1500 से अधिक मेंबर्स यानी दोस्त जुड़ रखे हैं पर्सनल। तो अब सब इस प्रकार से मैसेज करते हैं तो इनका किन किन का रिप्लाई दे। अगर मैं रिप्लाई देने में लग जाऊँ तो पढ़ाई कौन करेगा? ठीक है, वो तो आपको ही मालूम है दोस्तों। तो अब तैयारी में लगे रहो दोस्तों, क्योंकि एक ही महीना बचा है हमारे पास, तो अभी मैं भी तैयारी में लगा हुआ हूँ। तो दोस्तों बाजार दर्शन अध्याय के दोस्तों कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन देखेंगे। जो पहला क्वेश्चन दे रखा है कि बाजार दर्शन के रचयिता कौन है, तो बाजार दर्शन जो पाठ है हमारा दोस्तों, इस अध्याय के रचयिता कौन है, तो आप देख सकते हैं दोस्तों जैनेंद्र कुमार। <coughs> सॉरी, बाजार दर्शन के रचयिता कौन है दोस्तों? जैनेंद्र कुमार, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, जैनेंद्र कुमार जो है वो बाजार दर्शन के रचयिता हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि बाजार दर्शन का प्रतिपादन किसने किया, प्रतिपाद्य है। तो दोस्तों बाजार के उपयोग, उपयोग का विवेचन करना, बाजार के उपयोग का विवेचन बाजार दर्शन का प्रतिपाद्य है। ठीक है, विवेचन करना ही बाजार दर्शन का प्रतिपाद्य है। और तीसरा क्वेश्चन दे रखा कि बाजार दर्शन गद्य लेखन की कौन सी विद्या में रचित है, तो दोस्तों निबंध। ठीक है, ये आपको पक्का ध्यान रखना है। बाजार दर्शन गद्य लेखन की कौन सी विद्या में रचित है, तो निबंध, ये आपका उत्तर होगा। इसी प्रकार हमारा चौथा क्वेश्चन है कि बाजार का पोषण करने वाले अर्थशास्त्र को लेखक ने क्या नाम दिया? बाजार का पोषण करने वाले अर्थशास्त्र को लेखक ने क्या नाम दिया, तो नाम दिया दोस्तों एनीति शास्त्र। क्या नाम दिया दोस्तों? एनीति शास्त्र, ये आंसर होगा।
लेखक का मित्र किसके साथ बाजार गया? तो आपको मालूम होगा इस अध्याय को अगर आपने अच्छे से पढ़ा हो तो आपको मालूम होगा कि लेखक का मित्र किसके साथ बाजार गया था? पत्नी के साथ बाजार गया था। और बाजार गया था और सारा सामान खरीद के लेके आ जाता है और सारा आरोप पत्नी पर लगा देता है। ठीक है, आपने पढ़ा होगा इस अध्याय को। और छठा क्वेश्चन दे रखा है कि क्या फालतू सामान खरीदने के लिए पत्नी को दोष देना उचित है? बिल्कुल नहीं दोस्तों। ठीक है, इस प्रकार से ऑप्शन में दिया आएगा हाँ, नहीं, इनमें से कोई नहीं, उपयोग सभी, इस प्रकार से दिया आएगा तो आपको आंसर करना नहीं। क्या फालतू सामान खरीदने के लिए पत्नी को दोष देना उचित है? बिल्कुल नहीं दोस्तों। ठीक है, लेखक के अनुसार पैसा क्या है? तो लेखक के अनुसार दोस्तों पैसा क्या है? पावर है, पावर। ठीक है, पावर। हाँ, अब यहाँ से एक प्रश्न बढ़ना शुरू हो जाता है कि परचेजिंग पावर क्या है, वो आगे देखेंगे। और आठवां क्वेश्चन है कि भगत जी किस प्रकार के व्यक्ति हैं? भगत जी जो है वो किस प्रकार के व्यक्ति? तो संतोषी व्यक्ति हैं। किस प्रकार के? संतोषी। इसी प्रकार हमारा नौवां क्वेश्चन दे रखा है कि बाजार दर्शन पाठ में लेखक ने किसका वर्णन किया है? तो दोस्तों बाजार दर्शन पाठ में लेखक ने दोस्तों बाजार के जादुई प्रभाव का वर्णन किया है। किसका वर्णन किया है? बाजार के जादुई प्रभाव का। important question है दोस्तों, ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछन, पूछे जाएंगे इस प्रकार से क्वेश्चन है। दसवां क्वेश्चन है कि भगत जी चूर्ण किसमें रखकर बेचने, बेचने निकलते थे? तो दोस्तों पेटी में। किसमें रखकर निकलते थे? पेटी में रखकर वो निकलते थे चूर्ण बेचने के लिए। ठीक है, तो ये नोट कर सकते हैं दस क्वेश्चन। फिर आगे देखते हैं। आगे है दोस्तों हमारा ग्यारहवां क्वेश्चन कि भगत जी की हर दिन कितनी कमाई होती थी? तो लगभग छः आने। ठीक है, लगभग छः आने आपको ध्यान रखना है। कितनी कमाई होती थी? लगभग छः आने। सल, सलज का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ है श्रम से। सलज का क्या अर्थ है दोस्तों? श्रम से। तेरहवां क्वेश्चन दे रखा कि लेखक ने दिल्ली के किस बाजार का जिक्र किया है? तो लेखक ने दिल्ली के किस बाजार का जिक्र किया है? तो चांदनी चौक का जिक्र किया है। ठीक है, इसमें जैसे और प्रकार के बहुत सारे नगर दे दिए जाएंगे, तो इसमें पूछा जाएगा जैसे लेखक ने दिल्ली के किस बाजार का जिक्र किया तो चांदनी चौक का वर्णन किया है या जिक्र किया है। बाजार किसे देखता है दोस्तों? ये बाजार जो है ये किसे देखता है? तो ये क्रय शक्ति को देखता है। किसे देखता है? क्रय शक्ति को। पंद्रहवां क्वेश्चन है कि बाजार से क्या अभिप्राय है? दोस्तों पूछा जा सकता है कि बाजार से क्या अभिप्राय है, बाजार से क्या अभिप्राय है? तो बाजार से अनावश्यक वस्तुओं को खरीदना। ठीक है, बाजार में जो अनावश्यक वस्तु है इन्हें खरीदना ही यानी बाजार का आशय है। ठीक है, तो ये आप नोट कर सकते हैं। अगला दे रखा है सोलहवां क्वेश्चन है कि कौन लोग, दोस्तों कौन लोग बाजार का बाजारूपन बढ़ाते हैं? तो परचेजिंग पावर वाले लोग। अब देखते हैं परचेजिंग पावर हो, है तो होता क्या है। ठीक है, कौन लोग बाजार का बाजारूपन जो है वो बढ़ाते हैं? तो परचेजिंग पावर वाले लोग, परचेजिंग पावर वाले लोग जो है वो बाजार का बाजारूपन बढ़ाते हैं। ये आपको आंसर हो जाएगा। ठीक है, परचेजिंग पावर वाले लोग।
सत्रहवां क्वेश्चन दे रखा है कि बाजार दर्शन में किस प्रकार की भाषा का प्रयोग हुआ है। जो बाजार दर्शन दोस्तों अध्याय है हमारा, इसमें किस प्रकार की भाषा का प्रयोग हुआ है, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। तो सामान्य हिंदी भाषा का प्रयोग हुआ है, सामान्य हिंदी भाषा का प्रयोग हुआ है। ठीक, अगला है अठारहवां क्वेश्चन की परचेसिंग पावर से क्या अभिप्राय है दोस्तों, ये वेरी वेरी important Question है इस अध्याय का, यानी पूरा इसका चांस है दोस्तों आने का अब की बात की परचेसिंग पावर से क्या अभिप्राय है दोस्तों, important Question है दोस्तों। परचेसिंग पावर, परचेसिंग पावर से अभिप्राय है दोस्तों क्रय शक्ति, क्रय शक्ति अर्थात किसी इच्छित वस्तु को खरीदने की क्षमता, वो है परचेसिंग पावर। ठीक है, तो नोट कर लीजिए, फिर हम आगे देखते हैं। ये अठारह तक क्वेश्चन हो गए हमारे ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव टाइप। फिर हम जैसे दो क्वेश्चन मैंने बड़े लिए हैं तो
सकते हैं ये क्वेश्चन बड़ा, पहला क्वेश्चन है, बड़ा क्वेश्चन है, ठीक है नहीं, कि बाजार का जादू चढ़ने और उतरने पर मनुष्य पर क्या असर पड़ता है। दोस्तों important Question है कि बाजार पर देखो, बाजार का जादू चढ़ने और उतरने पर मनुष्य पर क्या असर पड़ता है, important Question है। तो बाजार का जादू चढ़ने के कारण मनुष्य आकर्षक वस्तुओं के जाल में फंस जाता है और बाजार के आकर्षक में फंसकर लोग ऐसी वस्तुओं को खरीद लेते हैं जिनकी उनके जीवन में, जीवन में आवश्यकता नहीं होती। बाजार की चकाचौंध में फंसकर कुछ वस्तुएं खरीदने के बाद लोगों को एहसास होता है कि जो वस्तु उन्होंने खरीदी है वो उनके परेशानी का कारण बनती है। तो बाजार का जादू चढ़ने और उतरने पर मनुष्य पर क्या असर पड़ता है, वेरी वेरी important Question है। इसके बाद दूसरा दे रखा है कि बाजार में भगत जी, बाजार में भगत जी के व्यक्तित्व का कौन सा सशक्त पहलू उभर कर सामने आता है? क्या आपकी नज़र में उनका कोई, उनका आचरण समाज में शांति स्थापित करने में मददगार हो सकता है? देखो, बाजार में भगत जी के व्यक्तित्व का जो पहलू उभर कर सामने आता है वह है उनका अपने मन पर पूर्ण, पूर्ण या नियंत्रण होना। वे बाजार की चकाचौंध से आकर्षित नहीं होते थे, उन्हें पता होता है कि उन्हें क्या खरीदना है। भगत जी बाजार की चकाचौंध से भ्रमित नहीं होते थे। तो बाजार में भगत जी के व्यक्तित्व का कौन सा सशक्त पहलू उभर कर आता है दोस्तों, important Question है, आ सकता है। तो ये कुल मिलाकर हमारे दो क्वेश्चन थे दोस्तों। पहला क्वेश्चन कि बाजार का जादू चढ़ने और उतरने पर मनुष्य पर क्या असर पड़ता है, और दूसरा हमारा है कि बाजार में भगत जी के व्यक्तित्व का कौन सा सशक्त पहलू उभर कर सामने आता है। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और।